हेलो गाइस, sachin vaze को लेकर अभी अभी एक बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि sachin vaze को एनआईए ने पहले ही अपनी कस्टडी में ले रखा है और काफ़ी टाइम से जो है sachin vaze vaze जो है एनआईए की कस्टडी में है और लगातार एनआईए उससे पूछताछ कर रही है एंटीलिया केस में और साथ में ही मनसुख हिरेन का जो मर्डर हुआ है उस केस में, मतलब दो केस में पहले ही एनआईए उससे लगातार पूछताछ कर रही है। और आज सबसे बड़ी बात जो अभी एक बड़ी न्यूज़ सामने आई, मुंबई हाई कोर्ट ने sachin vaze की कस्टडी दो दिन और बढ़ा दी है, यानी कि सात तारीख तक उसकी कस्टडी थी sachin vaze की, लेकिन मुंबई हाई कोर्ट ने एनआईए के ही अंडर में दो दिन की कस्टडी और बढ़ा दी गई है। लेकिन अभी जो सबसे बड़ी अपडेट आ रही है मंत्री को लेकर कि anil deshmukh के ऊपर जो चार्ज लगाया गया है, CBI जिस केस में छानबीन करने आई है, CBI ने CBI को जो है परमिशन मिल चुका है sachin vaze से पूछताछ करने के लिए और साथ में ही अपनी कस्टडी में लेने को लेकर। यानी कि sachin vaze, जैसा कि आप सबको पता है कि पहले से एनआईए की कस्टडी में है, अब उसकी कस्टडी नौ तारीख तक बढ़ा दी गई है। तो नौ तारीख के बाद जैसे ही वो छूटेगा एनआईए की कस्टडी से, उसको जैसे ही बाहर किया जाएगा, उसको सीधे सीधे CBI अपनी कस्टडी में ले लेगी। ये जो अभी बड़ी अपडेट आ रही है कि CBI जो है अब उससे पूछताछ कर सकती है और CBI उससे कस-, उसको कस्टडी में ले सकती है, इस चीज़ की परमिशन आज CBI को मिल गई है। तो कहीं ना कहीं से एक बड़ी अपडेट आ रही है और sachin vaze के लिए काफ़ी बड़ी दुख वाली बात है, क्योंकि वो सोच रहा था कि एनआईए से कहीं ना कहीं से वो उसने जो बहाने अभी लगाए थे, अपना एक, आ, एक मेडिकल रिपोर्ट दिखाया था जिसमें उसके हार्ट में जो है ब्लॉकेज थे दो दो, उसके जो वकील ने दिखाया था, वो सारी चीज़ें पहले ही वो सोच रहा था कि एनआईए की कस्टडी से वो छूट जाएगा, लेकिन अब जो है एनआईए की कस्टडी से छूटने के बाद सीधा-सीधा वो जाएगा CBI की कस्टडी में और CBI उससे लगातार पूछताछ करना स्टार्ट कर देगी। क्योंकि जो मंत्री थे, जैसे कि anil deshmukh के ऊपर काफ़ी बड़े-बड़े इल्ज़ाम लगाए गए थे, उसमें sachin vaze का नाम ही लिया गया था कि sachin vaze ने ही वो सारा काम किया था, वो भी anil deshmukh के कहने पर। तो अब जो है anil deshmukh जो सोच रहे थे, जो मंत्री थे, वो सोच रहे थे कि बच जाएंगे, तो उससे पहले ही CBI के ऊपर रोक लगा देंगे, लेकिन अब कहीं ना कहीं से उससे पहले ही CBI sachin vaze को अरेस्ट कर लेगी और उससे sachin vaze से जो मेन, आ, sachin vaze को anil deshmukh ने बोला था या नहीं बोला था, वो CBI उससे कबूल करवा ही लेगी। तो कहीं ना कहीं से एक बड़ी अपडेट आ रही है और जल्द ही जो मंत्री या जो नेता थे, जो sachin vaze को जिन्होंने सपोर्ट किया था, जो मेन इसके मास्टरमाइंड थे, वो जल्द ही कस्टडी में होंगे, वो भी CBI के। आपका क्या ओपिनियन है? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।